क्या सरकार के लिए कोई बहुत कठिन कार्य है? एक आम आदमी उस remdisivir तक पहुंच जा रहा है, उस सिलेंडर के कालाबाजारी तक पहुंच जा रहा है, क्या सरकारी अमला के लिए वहां तक पहुंचना कोई मुश्किल काम था? लेकिन नहीं, सरकार चुपचाप आंख मूंदे खड़ी है कि लूट लो भैया, आपदा में अवसर है, जितना चाहो यहाँ के पब्लिकों को लूटो, फिर लूटने का मौका नहीं मिलेगा। लेकिन आज दलालों के माध्यम से यह बेड मिल जाता है आपको, दलाल के माध्यम से सिलेंडर मिल जाएगा, दलाल दलाल के माध्यम से आपको आपको remdisivir जो है इंजेक्शन मिल जाएगा। तो बाजार में सारी चीजें उपलब्ध है, लेकिन जो सरकारी अमला है उनके छत्र छाया में आज इन सारे चीजों का जमकर कालाबाजारी हो रहा है। डर का वातावरण सरकार के द्वारा क्रिएट किया गया है। ये कालाबाजारी में सरकार अपरोक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से सरकार के लोग इसमें शामिल हैं। इस पूरे कालाबाजारी में, इस सारे गोरख धंधा में सरकार के लोग शामिल हैं, नहीं तो सरकार के मर्जी के बिना यहाँ कुछ नहीं होने वाला है। चुनाव को करवाने के लिए आप बहुत सारी गाड़ियां इकट्ठा कर लेते हैं, पूरा गांधी मैदान भर सकते हैं। क्या अभी मरीजों को ढोने के लिए आप गाड़ियां उपलब्ध नहीं करवा सकते हैं? ये पॉलिटिकल विल पावर की कमी है, या नीतीश सरकार की इच्छा शक्ति की कमी है, नहीं तो एम्बुलेंस की कमी यहाँ नहीं है और गाड़ियों की यहाँ कमी नहीं है। तो कालाबाजारी जो लोग कर रहे हैं उनको करने का मौका सरकार दे रही है, सरकार में बैठे लोग दे रहे हैं। ये ये जो कह रहे थे कालाबाजारी की बात है, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है, चाहे वो दवा हो, चाहे ऑक्सीजन सिलेंडर हो, इसका जमकर दुरुपयोग हो रहा है। और बाजार में एक इस तरीके का एक मार्केट जो है, एक नया लोग इसमें एक्टिव हो गए हैं और वो सब पर सरकार का हाथ है और सरकार के छत्र छाया में उनके जो अधिकारी लोग हैं उनके मिली भगत से ये सारा सिस्टम एक काम कर रहा है, एक टीम काम कर रहा है, जो कहीं भी सुविधाएं नहीं मिल रही है। सुविधाओं के नाम पर अगर एक जनरल आदमी आज जाता है hospital में तो hospital में आपको बेड नहीं मिलेगा, लेकिन आज दलालों के माध्यम से यह बेड मिल जाता है आपको, दलाल के माध्यम से सिलेंडर मिल जाएगा, दलाल दलाल के माध्यम से आपको आपको remdisivir जो है इंजेक्शन मिल जाएगा। तो बाजार में सारी चीज़ें उपलब्ध है, लेकिन जो सरकारी अमला है उनके छत्र छाया में आज इन सारे चीज़ों का जमकर कालाबाजारी हो रहा है, जो एक आम लोगों की पहुंच से ये सारी चीज़ें दूर हो गई है और इसका बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ रहा है कि आम लोग जो है मरते जा रहे हैं। और अगर यही स्थिति रहा, सरकार अगर इसको लेकर के अगर स्थिति अगर स्पष्ट नहीं की या लोगों पर अगर कार्रवाई नहीं की सरकार, तो निश्चित रूप से ये महामारी जो है, इस महामारी में बहुतायत संख्या में लोग जो है मरेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। कालाबाजारी एकदम चरम पर है।
तो कहीं ना कहीं इससे निचोड़े गए पैसे जो हैं वो नेताओं के जेब में जाते हैं।
बिना नेताओं के जेब में गए हुए किसी की हिम्मत है जो यहाँ कालाबाजारी कर ले? सारे सरकारी अधिकारियों को और सरकार को भी पता है कि जितने भी गलत कार्य हो रहे हैं वो सरकारी जो है उनके ही छत्र छाया में सारे लोग पल रहे हैं। आज जितना remdisivir का जो कालाबाजारी हो रहा है कि पैंतीस हजार, चालीस हजार तक, पच्चीस हजार, ये जितने जो बिक रहा है, क्या उन्हें नहीं पता है? डॉक्टर लोग अगर सरकार चाहे तो डॉक्टर जब जो रेमडेसिविर लिखते हैं तो उनको जब नहीं मिलता है और जब ला के देते हैं कस्टमर, तो क्या उनको नहीं पता है कि ये आया कहाँ से? जब सरकारी संस्थानों में चीजें नहीं है तो ये कहाँ से आया? क्या सरकार के लिए कोई बहुत कठिन कार्य है? एक आम आदमी उस रेमडेसिविर तक पहुंच जा रहा है, उस सिलेंडर के कालाबाजारी तक पहुंच जा रहा है, क्या सरकारी अमला के लिए वहां तक पहुंचना कोई मुश्किल काम था? लेकिन नहीं, सरकार चुपचाप आंख मूंदे खड़ी है कि लूट लो भैया, आपदा में अवसर है, जितना चाहो यहाँ के पब्लिकों को लूटो, फिर लूटने का मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि जब लॉकडाउन खुल जाएगा, स्थिति नॉर्मल हो जाएगी, तो फिर लूटने का मौका नहीं मिलेगा। एक डर का वातावरण सरकार के द्वारा क्रिएट किया गया है। ये कालाबाजारी में सरकार अपरोक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से सरकार के लोग इसमें शामिल हैं। इस पूरे कालाबाजारी में, इस सारे गोरख धंधा में सरकार के लोग शामिल हैं, नहीं तो सरकार के मर्जी के बिना यहाँ कुछ नहीं होने वाला है।
लेकिन एक हकीकत ये भी है जो लोगों की मानवता मानवता जो है वो खत्म होती जा रही है। एम्बुलेंस का किराया जो है सरकार ने पंद्रह सौ से अठारह सौ रखा है, लेकिन फिर भी जो है एम्बुलेंस के मालिक वो मनमाना किराया उछलते हैं। तो इससे क्या कहते हैं, लोगों की मानवता जो वो भी तो खत्म होती जा रही है।
जी हाँ, ये बिल्कुल ही बेहद शर्मनाक बातें हैं और ये अमानवीय व्यवहार है। इसके लिए ही मैं आम लोगों से कहना चाहूँगा कि सरकार का डंडा तो आम लोगों पर पड़ ही रहा है। आप लोग जनरल आदमी हैं, आप लोग चाहे ट्रांसपोर्टर, आप एम्बुलेंस रखे हुए हैं, ऐसे में उन लोगों को मानवता नहीं भूलनी चाहिए, क्योंकि मानवता से बड़ा कोई बात होती नहीं है। ये बात आपका सत्य है कि अमानवीय व्यवहार कुछ लोगों के द्वारा किया जा रहा है, लेकिन इस पर भी शिकंजा कसा जा सकता है। अगर सरकारी अमला अगर दुरुस्त हो, अगर एक तय कर दे कि फलाने जगह आपको चलने के लिए इतना ही पैसा फिक्स होना चाहिए, तो उतना ही पैसा फिक्स होगा, और नहीं करने पर ऐसे लोगों पर कार्रवाई की जानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम अगर यहाँ पर आकर के मनमानी करें या कोई व्यक्ति मनमानी करे तो यहाँ सबको मनमानी करने की छूट है। ऐसे लोगों को मनमानी नहीं करने देनी चाहिए। और जो भी एम्बुलेंस का जो ये अमानवीय व्यवहार हो रहा था, जितने भी एम्बुलेंस जो पड़े हुए थे, जो धूल फाँक रहे हैं सरकारी पैसे से ला करके एम्बुलेंस जो राजीव प्रताप रूडी जी के यहाँ पे, उन एम्बुलेंसों को सेवा में लगाई जानी चाहिए। और ये काफ़ी बेहद बचकानी बातें आई कि एम्बुलेंसों का जो है कहीं से कोई ड्राइवर नहीं है। अरे ड्राइवर तो यहाँ कमाने के लिए मरा जा रहा है, ड्राइवर की भरमार है। आप चाहें तो सेवा ले सकते हैं, प्राइवेट तौर से सेवा ले सकते हैं, आप प्राइवेट बहाल कर सकते हैं, गाड़ियाँ बहुत है, पूरा ट्रांसपोर्ट बंद है, आप उन लोगों के एम्बुलेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर सरकार का अगर करने की शक्ति हो, इच्छा शक्ति हो, तो यहाँ पे गाड़ियों की कमी नहीं है। आप प्राइवेट लोगों से संपर्क करिए, उन लोगों की गाड़ियों को आप एम्बुलेंस में आप तब्दील कर सकते हैं। जब आपके पास चुनाव आता है तो आपके पास हजारों गाड़ियाँ उपलब्ध हो जाती है। आप अपने चुनाव को करवाने के लिए आप बहुत सारी गाड़ियाँ इकट्ठा कर लेते हैं, पूरा गांधी मैदान भर सकते हैं। क्या अभी मरीजों को ढोने के लिए आप गाड़ियाँ उपलब्ध नहीं करवा सकते हैं? ये पॉलिटिकल विल पावर की कमी है, ये नीतीश सरकार की इच्छा शक्ति की कमी है, नहीं तो एम्बुलेंस की कमी यहाँ नहीं है और गाड़ियों की यहाँ कमी नहीं है। तो कालाबाजारी जो लोग कर रहे हैं उनको करने का मौका सरकार दे रही है, सरकार में बैठे लोग दे रहे हैं।
आपकी हर एक बातों से मैं सहमत हूँ, पर्सनली जो है मैं बहुत सहमत हूँ। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम pappu yadav है और मैं ऑटो रिक्शा चालक संघ का अध्यक्ष हूँ। मैं पिछले लॉकडाउन में भी अपने ऑटो चालकों के लिए दिन रात लड़ा, लड़ लड़ के परेशान हो गया। सरकार के तरफ से कई बार हम लोगों को कहा भी गया कि मैं आपको राशन दूंगा तीन महीने का और आर्थिक सहायता दूंगा, लेकिन हम लोगों को आज तक एक रुपया सरकार से नहीं मिला और बस यूं ही हम लोगों को सिर्फ बंद कर दिया गया। आज बंद है, लॉकडाउन के साथ है, लेकिन ये चीज़ें खाली नहीं जाएगी। जो हम लोगों के साथ अमानवीय व्यवहार हो रहा है, ये अमानवीय व्यवहार ही कहेंगे ना कि हम लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं है, आप लोग सिर्फ लगा दिए हैशटैग कि आपको लॉकडाउन में रहना है। हम खाएंगे क्या, हमारे बच्चे क्या खाएंगे, कहाँ से किराया देंगे? अरे पढ़ाई तो चौपट है, सबका स्कूल बंद है, कहाँ से हम, पहले तो भोजन जरूरी है, पहले जान बचाना जरूरी है।
चलिए, इनकी बातों से आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और बताएं जो आप इनकी हर एक बातों से जो है इन्होंने कही है उनकी बातों से आप कितना सहमत हैं।
अस्पताल में जो कोरोना पेशेंट के साथ जो एक कालाबाजारी हो रहा है, ऑक्सीजन घोटाला हो रहा है, मेडिकल वेंटिलेटर, हम सरकार से पूछना चाहेंगे और केंद्र सरकार से भी पूछना चाहते हैं कि ये विदेश में सोशल मीडिया पर हमने बहुत देखा कि विदेश से ऑक्सीजन आ रहा है, वेंटिलेटर आया, दवाई आया, वैक्सीन आया, वो लोग है कहाँ, वो सब है कहाँ? मरीज को तो मिल नहीं रही है सुविधा। ऑक्सीजन सिलेंडर लेने के लिए पचास हज़ार, एक लाख अस्सी हज़ार उनको देने देने के लिए वो मजबूर है और उसके बावजूद भी जो गैस उनको चालीस किलो होना चाहिए था वो दस किलो ही है। आखिर ये सब क्यों? ये ये जिम्मेवारी सरकार को ये गंभीरता से लेनी चाहिए और इस पर जो है जितना हो सके ये, ये जो गलत जो कर रहे हैं उनके खिलाफ ये कार्रवाई होनी चाहिए।
कार्रवाई होनी चाहिए।